मंजिल उन्हें नहीं मिलती जिनके ख्वाब बड़े होते हैं। याद रखिएगा साथियों, मंजिल उन्हें मिलती है जो अपने जिद पे अड़े होते हैं। आशा करता हूं ये बात आप लोगों को समझ में आई होगी। जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस Question Session प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं और मैं ये आशा करता हूं कि आप अपनी निरंतरता बरकरार रखें। छात्रों, हमारा विषय भारतीय भूगोल जो निरंतर चलता हुआ आ रहा है, इसके videos जो है आप लगातार देख रहे हैं और इसे आप जो है इसका आंसर भी दे रहे हैं। मैं बिल्कुल आपसे बहुत ही संतुष्ट हूं और आपको बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूं कि आप जो है इस सत्र को बिल्कुल निरंतर बरकरार रखे हुए हैं। साथियों, मेरा कहने का उद्देश्य यह है कि परीक्षा के दृष्टिकोण से हमें प्रश्न की प्रकृति मालूम होना अनिवार्य है। ठीक है, तो याद रखिएगा साथियों कि आप जितने भी अभी वीडियो आए हैं उसे आप पुनः देख सकते हैं, रिवाइज करके देख सकते हैं, उसके विविधात्मक जितने भी प्रश्न मैंने करवाए हैं उन प्रश्नों को आप आराम से कर सकते हैं। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए आज हमारा विषय चल रहा है, हमारा जो विषय चल रहा है वो भारतीय भूगोल चल रहा है और भारतीय भूगोल का आज टॉपिक है हमारा विविध, मतलब Miscellaneous से जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन क्वेश्चंस को इसमें रखा गया है, तो उन प्रश्नों को देखेंगे। और साथ ही लास्ट में जो है इसके ये रखा गया है कि जो आने वाला विषय है भारतीय इतिहास, उसके बारे में भी जानेंगे कि उसके प्रश्न किस प्रकार से इस सत्र में कराए जाएंगे। ठीक है, तो ये आशा करता हूं कि आपको ये समझ में आ गया होगा। आइए हम आगे बढ़ते हैं। तो हमारा विषय चल रहा है भारतीय भूगोल, जो कि हमेशा की तरह मतलब चल रहा है जो, ठीक है, याद रखना है। और विविध से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उन प्रश्नों को इस सत्र में आज हम देखेंगे। आइए, ये रहा साथियों पहला प्रश्न हमारा, भारत के प्रथम परमाणु रिएक्टर का नाम है। याद रखिएगा छात्रों, भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर जो है आपका महाराष्ट्र में, कहाँ है आपका? महाराष्ट्र में। ठीक है, कलर चेंज कर लेते हैं इसका, ये रहा। ठीक है, एम तो दिख रहा होगा आपको, महाराष्ट्र में। याद रखना है Bhabha atomic research centre, Bhabha atomic research centre जो कि भारत का पहला परमाणु अनुसंधान केंद्र है, वो स्थित है महाराष्ट्र में। और महाराष्ट्र में जो है आपका अप्सरा नाम का परमाणु रिएक्टर रखा लगा है आपका, जो कि कब का है आपका 1956 से, 1956, कब से? 1956 से संचालित है। ठीक है, और भारत का अगर पूछेगा कि भारत का पहला परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ है, तो महाराष्ट्र में आपका क्या है, बार्क, जो कि आपका भा-, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो आइए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न है हमारा, मानव भूगोल के जनक कौन है? ठीक है, देखिए ऑप्शन है Friedrich Ratzel, Carl Sauer, Vidal de Lagrange, ठीक है, जीन ब्रून्स। तो ये नाम दिए हुए याद रखना है कि मानव भूगोल के जनक कौन है आपके फ्रेडरिक रेटजेल। फिर बोर्ड मेरे से नाराज हो गया भाई, ठीक है, तो इस प्रकार से याद रखना है, ठीक है। तो इस प्रकार से विविधात्मक प्रश्न पूछे जाते हैं, तो हमें खोजकर्ता से रिलेटेड जितने भी वन लाइन फैक्ट्स हैं उनको याद रखना अनिवार्य है परीक्षा के दृष्टिकोण से। डिटेल क्लास अगर आप अच्छे तरीके से पढ़ते हैं तो ये सारे तथ्य आपको याद रहेंगे, ठीक है। वर्तमान की स्थिति के अनुसार प्रश्न जो है कहीं से भी पूछ दे रहा है, ठीक है, तो कहीं से भी पूछ देने के से आशा यह है कि हमें सारे पोर्शन जो है कवर करते हुए चलना है, ठीक है। आशा करता हूं आप लोग को ये बात समझ में आई होगी। आगे बढ़ते हैं। ये प्रश्न है हमारा अगला, भारत में प्रथम मेट्रो रेल शुरू की गई, ठीक है, तो बहुत सारे बच्चों ने इसका आंसर दे दिया होगा। याद रखिएगा, भारत में आपका सबसे पहले मेट्रो रेल जो है आपका कलकत्ता में शुरू की की गई, उसके बाद जो है आपका दिल्ली, फिर उसके बाद है मुंबई, फिर उसके बाद बेंगलोर, ऐसे जो है आपका क्रम है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, कलकत्ता में सबसे पहले आपका मेट्रो रेल प्रारंभ की गई। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न हमारा चौथा, भारत में बाढ़ नियंत्रण कार्यक्रम की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? ठीक है, ये था ही नहीं होगा, ठीक है, ये क्या होगा आपका थी, ठीक है, यहाँ पर जो है मिस टाइपिंग हो गया है, तो इससे आप विचलित मत होइएगा, ठीक। तो याद रखिएगा, भारत में बाढ़ नियंत्रण जो है आपका 1954 आज़ादी के, सॉरी आपका संविधान लागू होने के चार साल पश्चात आपका 1954 में प्रारंभ हुई। और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं, याद रखिएगा साथियों, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री होते हैं वो इनके अध्यक्ष होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए सूची एक को सूची, अगला प्रश्न है हमारा, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करें तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर प्राप्त करें, ठीक है, ओके, देखते हैं किस प्रकार का प्रश्न है। पहले प्रश्न की प्रवृत्ति देखा जाए। ओके, पर्यटन स्थल पर आधारित ये आपका प्रश्न है, ठीक है। राज्य देखिए जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, झारखंड, हरियाणा, अलग अलग क्षेत्र से जो पर्यटन स्थल है उनसे रिलेटेड जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो इसमें दिया हुआ है। आइए इसके देखते, इसे देखते हैं। तो पंचकुला कहाँ है भाई, देखिए आइए हरियाणा। तो पंचकुला जो है आपका कहाँ है, हरियाणा में है, ठीक है। तो हमारा एक ऑप्शन क्या हो गया, जैसे मैं हमेशा आपको एलिमिनेट करके करवाता हूं प्रश्न, उस पर बिल्कुल जोर दीजिएगा। प्रश्न करने का नजरिया भी हमें देखना है वर्तमान की स्थिति के अनुसार भी, और हमेशा जब भी आप प्रश्न करते हैं तो प्रश्न को एलिमिनेट करना भी हमें आना चाहिए। तो पहले का हो जाएगा हमारा हरियाणा, मतलब फोर, तो यहाँ दिखाई दे रहा है फर्स्ट का फोर, ये देखो, ठीक है, सीधा आपको आंसर दिखाई दे रहा है फर्स्ट का फोर, ठीक, आपका किसमें? ऑप्शन ए में, तो ऑप्शन ए ही सही होगा। आइए उस आप बाकी चीज़ों की भी चर्चा कर लेते हैं। पुगा, पुगा कहाँ होगा आपका? जम्मू कश्मीर में, ये भी पर्यटन स्थल है, ठीक है। सूरजखंड, सूरजखंड झारखंड में है, ठीक है, याद रखना है, ये भी पर्यटन स्थल के। तपोवन जो है आपका उत्तराखंड में है, तपोवन हिमानी के नाम सुना होगा आपने, तो ये क्या हो गया आपका? उत्तराखंड में होगा। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का उत्तर होगा। तो Miscellaneous प्रश्न इस प्रकार से पूछे जाते हैं, हमें याद रखना अनिवार्य है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए प्रश्न है हमारा छठवां, निम्नांकित में किसका सुमेल, सुमेल नहीं होगा या सुमेल हो सकता है, ऐसा कोई वर्ड नहीं है, सुमेलित नहीं है, निम्नांकित में कौन सुमेलित नहीं है, इस प्रकार का प्रश्न है, ठीक है। तो आशा करता हूँ आप ये समझ गए होंगे। तो आइए इसे देखते हैं। डॉक्टर मनमोहन सिंह, ओके, अर्थशास्त्री, बिल्कुल सही, डॉक्टर मनमोहन सिंह जो है वो अर्थशास्त्री हैं, ठीक है। उसके बाद है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, ठीक है, एरोनॉटिक्स, बिल्कुल सही है, ठीक है, मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। डॉक्टर डी एस कोठारी, भौतिकी, बिल्कुल कोठारी जी जो है, कोठारी सर जो है वो आपका भौतिकी से रिलेटेड है, डॉक्टर कोठारी जो है वो भौतिकी से रिलेटेड है, ठीक है। भौतिकी वाला जब चैप्टर पढ़ेंगे तो इनके बारे में भी कुछ डिटेल देखेंगे, वो परीक्षा उपयोगी बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, भूगर्भ शास्त्र, ये गलत होगा, ये आपका पहली बात तो ये भारत के जो है आपका, मैंने पहले वीडियो में बताया था कि आपका हरित क्रांति के जनक है, ठीक है। उसके बाद आपका ये भूगर्भ शास्त्र से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। ये प्रश्न क्रमांक सात है, हरित राजमार्ग का लक्ष्य क्या है? ओके, ठीक है, विविधात्मक प्रश्न है, सीधा अलग अलग हम जो है टॉपिक वाइज नहीं है, विविध है मतलब कहीं से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो आपका हरित राजमार्ग का लक्ष्य क्या है? ओके, तो 2015 में हरित राजमार्ग का लक्ष्य रखा गया था, वृक्षारोपण हो गया आपका, सौंदर्यीकरण से है, ठीक है, इससे रिलेटेड है ये, तो याद रखिएगा। निर्धनता उन्मूलन, वृक्षारोपण सही है, निर्धनता उन्मूलन हो नहीं सकता, आरोग्य सुविधा प्रदान करना इससे रिलेटेड है, स्कूल त्यागने वाले छात्रों का नामांकन बढ़ाना ये भी नहीं है, इनमें से कोई हो ही नहीं सकता। तो क्या हो जाएगा आंसर इसका? ए, वृक्षारोपण, ठीक है, वृक्षारोपण एवं सौंदर्यीकरण से इसका तात्पर्य है। इस प्रकार याद रखना, इंग्लिश मीडियम वाले देख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ये, ओके, ये अलग सा प्रश्न दिखाई दे रहा है, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, आइए इसे करते हैं। डिंडीगुल नाम है, ओके, केरल में एक पक्षी विहार का, तमिलनाडु में एक नगर का, यस that is Tamil Nadu में एक नगर का नाम है आपका डिंडीगुल, ठीक है। इसका कमेंट बॉक्स में आंसर दो, यहाँ पर क्या प्रसिद्ध है, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा अपने पास भी वर्क रखिए, ठीक। प्रश्न क्रमांक नाइन है हमारा, टिड्डियाँ भारत में प्रवेश करती है, लगाओ आंसर, ठीक है। कहाँ से? पाकिस्तान से एंटर करती है, जो कि आपका दस टिड्डी मंडल का निर्माण किया गया है भारत में, जो कि आपका क्या करते हैं, फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं।
प्रश्न क्रमांक इस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक है। प्राकृतिक आपदाओं से भी प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, तो करंट से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स अभी प्राकृतिक आपदाओं से चल रहे हैं उन टॉपिक को बिल्कुल याद रखना अनिवार्य है वर्तमान की परीक्षा के दृष्टिकोण से, ठीक है। और बाकी पढ़ते रहिए करंट, और जो है आपका बताता हूँ मैं बार बार जो है न्यूज़पेपर पर आधारित हम भूगोल के बहुत सारे प्रश्न कर सकते हैं। हमारे दिमाग में जो है मैप अगर सेट होगा तो हम किसी भी राज्य में जाके वहाँ के घटनाक्रम को समझ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आइए। कालीकट नगर को किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, तो छात्रों कोझिकोड के नाम से जाना जाता है, ठीक, इस प्रकार याद रखना है। आइए आगे बढ़ते हैं। और कहाँ है कालीकट? कोझिकोड आपका केरल में स्थित है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फेणी काजू निर्मित पेय किस राज्य से संबंधित है? देखो ये जो है पेय पदार्थ पर आधारित है, ठीक है, अदरवाइज नहीं जाना है, पेय पदार्थ ही याद रखना है, ठीक है। बहुत सारे लोग समझ गए होंगे कि क्या होता है फेणी काजू, ठीक है। तो याद रखिएगा गोवा का जो है ये आपका मतलब पेय पदार्थ है, इसे इस प्रकार याद रखना है, ठीक है। और हमारे अन्य राज्य जहाँ जहाँ आपके जैसे सेवन सिस्टर्स के बहुत सारे पेय पदार्थ हैं उन्हें भी याद रखिए किस प्रकार से हैं, कुछ ऐसे समझते हैं। अपोंग जो है वो आपका असम में है, जूथो जो है नागालैंड का पेय पदार्थ है। इस प्रकार से ये पेय पदार्थ से प्रश्न पूछे जाते हैं, इन्हें जो है Miscellaneous के रूप में याद रखना अनिवार्य है कि कौन सा पेय पदार्थ जो है कहाँ पिया जाता है, ठीक है। छत्तीसगढ़ के दृष्टिकोण से ताड़ी हो गया आपका, सल्फी हो गया, ये सब सारे पेय पदार्थ से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो हमें याद रखना है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? ओके, यह एक स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के बारे में जानते हो ना जी, इस, हमारे लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति है नर्मदा नदी के तट पर, ठीक है, याद रखना है, ठीक। तो क्या है आपका, यह एक सौ बयासी मीटर लंबी प्रतिमा है, बिल्कुल सही है। यह नर्मदा जिले में स्थित है, यह भी सही है। यह सरदार वल्लभ भाई पटेल को समर्पित समर्पित है, बिल्कुल हमारे भारत के जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट पर्सनालिटी हमारे लौह पुरुष कहलाते हैं भारत के, आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल, उनको बिल्कुल समर्पित है। तो ये तीनों कथन सत्य होगा, यहाँ दिया होगा वन टू थ्री, तो ये क्या होगा आपका, तीनों कथन सत्य है इसका, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, लघु मुंबई के रूप में भी जाना जाता है, ओके, ठीक है। लघु मुंबई जो है आप, लघु मुंबई जो है आपका इंदौर को जाना जाता है, ठीक है, इस प्रकार से याद रखना है, ठीक है। इंदौरी, इंदौरी वर्ड सुना होगा ना आप लोगों ने, ठीक है, आगे उसमें नहीं जाऊंगा, लेकिन याद रखना है, इस प्रकार से याद रख सकते हैं, याद रखने वाले तथ्य बता रहा हूँ, ठीक। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक चौदह है, निम्नांकित में से किस शहर को भारत का डेट्रॉइट, डे, डेट्रॉयट कहा जाता है? ओके, हाँ, डेट्रॉइट कहा जाता है भारत का, ठीक है। तो याद रखना है आपको चेन्नई को, और क्यों कहा जाता है जी?
ये तो जान गए हम डेट्रॉइट क्या कहा जाता है, जैसे सिलिकॉन वैली जो है बेंगलुरु को कहा जाता है, अहमदाबाद को मैनचेस्टर कहा जाता है, उत्तर का आपका मैनचेस्टर कहा जाता है कानपुर को, है ना। तो वैसे ही आपका क्यों कहा जाता है डेट्रॉइट, तो इसलिए ये याद रखना है छात्रों कि डेट्रॉइट कहने का तात्पर्य है ऑटोमोबाइल आपका इंडस्ट्री से, ठीक है। ऑटो, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री मतलब कि आपका जो आपका चार पहिया वाहन होते हैं, इन सब सारे चीज़ों का वहाँ बहुत ही औद्योगिकरण का विकास बहुत है। आगे बढ़ते हैं। ये अगला प्रश्न है हमारा, उत्तरी ध्रुव पर स्थित भारतीय रिसर्च स्टेशन का क्या नाम है? याद रखिएगा हिमाद्री, ठीक है। तो ये रिसर्च स्टेशन भी याद रखना है, ठीक है। रिसर्च सेंटर, रिसर्च स्टेशन, ठीक है। और आपका ये मतलब जितने भी Miscellaneous टॉपिक्स है उन शब्दों को, उन सारे तथ्यों को हमें याद रखना अनिवार्य है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, ये सुमेलित कीजिए। भूमिगत रेलवे, ओके, ये कुछ इस प्रकार से होगा कि भूमिगत रेलवे कहाँ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो भूमिगत रेलवे तो मालूम है कहाँ है आपका, कलकत्ता में, ठीक है। ए का टू होगा, कहाँ दिखाई दे रहा है, ये देखो सीधा दिखाई देती है। तो एलिमिनेट करने का बिल्कुल याद रखिएगा, प्रश्न करने से पहले जो है आपको ऑप्शन कैसे एलिमिनेट किया जाए इस पे आपका विचार, मेरे को याद है भूमिगत रेलवे कलकत्ता में है, ठीक है, तो मैं उसको आंसर लगा दिया, ठीक। तो क्या होगा आपका, आम कहाँ है आपका, रत्नागिरी का आम बहुत प्रसिद्ध है, ठीक है। रत्नागिरी कहाँ है, महाराष्ट्र में, ठीक है। ताले के लिए अलीगढ़ प्रसिद्ध है, ठीक है, तो अलीगढ़ भी होगा इसमें, ये देखिए, ठीक। अलीगढ़ आपका कहाँ है, उत्तर प्रदेश में, ठीक है। चावल अनुसंधान केंद्र देहू आपका, चावल अनुसंधान केंद्र कहता हूँ, चावल के लिए प्रसिद्ध है आपका देहरादून, ठीक है। इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। ये प्रश्न क्रमांक सत्रह, सत्रह है, टोडा जनजाति निम्नलिखित में से किस राज्य में निवास करती है? ओके, टोडा जनजाति जो है आपका तमिलनाडु में। जनजाति से कुछ प्रश्न किया था हमने, लेकिन याद रखना है जनजाति से प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं, इसलिए जो है आपको दर्शाने के लिए, प्रदर्शित करने के लिए, आपका एक आपका दृश्यम बनाने के लिए ये बता रहा हूँ कि जनजाति से प्रश्न पूछे जाते हैं। जनजाति के प्रश्न याद रखना हमें अनिवार्य है कि कौन कौन सी जनजाति। आप बोलेंगे सर इतने सारी जनजाति है, मैं बार बार बोलता हूँ कि मैपिंग कर करके पढ़िए, आपसे सारी जनजाति जो है याद हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है हमारा प्रश्न क्रमांक 18, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान कहाँ स्थित है? ठीक है, तो याद रखना है आपका आपदा प्रबंधन संस्थान जो है नई दिल्ली में स्थित है, ठीक। इस प्रकार के तथ्य याद रखना। आइए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसे स्वेन, स्वेन हेडन ने उच्च एशिया की रीढ़ कहा है? ओके, जास्कर श्रेणी, काराकोरम श्रेणी, कैलाश श्रेणी, लद्दाख श्रेणी श्रेणी याद रखना है। काराकोरम श्रेणी मैंने आपको उत्तर भारत की पर्वत श्रृंखला पढ़ाया है इस सत्र में, ठीक है, जो कि आपका हिमालय से रिलेटेड है, ठीक है। उसको आसान वर्ड में लिखा है मैंने ताकि आप हिमालय अच्छी तरीके से याद कर लें। हिमालय का जो आपका ट्रांस हिमालय वाला क्षेत्र है, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल वाला क्षेत्र, तो काराकोरम श्रेणी जो है आपका किसने आपका आपका स्वेन हेडन ने जो है क्या कहा है, एशिया का रीढ़ कहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कौन सा नगर भारत की सिलिकॉन घाटी कहलाती है? ठीक है, अभी बताया थोड़ी देर पहले, बेंगलुरु, ठीक है, सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है, ठीक है, इंग्लिश मीडियम वाले देख सकते हैं इधर। आगे बढ़ते हैं, ये प्रश्न हमेशा पूछता है। ये रहा आपका लास्ट क्वेश्चन का, मैं जो जनगणना का प्रश्न कराया था मैंने आपको, उसका आंसर बहुत सारे बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। मैं उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और उनकी निरंतरता को मैं सलाम करता हूं, ठीक है। तो इसी प्रकार हर सत्र में जो है आंसर देते रहें, ठीक है। इस प्रकार जो है इसका आंसर क्या होगा, निम्नलिखित में से किस दशक में भारत में प्रतिशत शाब्दिक जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक रही? तो कब रही आपकी? 1961 टू 71, ठीक है। अब जो है हम जो है अगला सत्र हमारा आने वाला है भारतीय इतिहास का, जिससे टॉपिक वाइज आपके प्रश्न कराए जाएंगे। अब वो किस प्रकार के होंगे, आइए हम मैं इसे आपको समझाता हूँ। ये इस प्रकार है क्वेश्चन सेशन प्रोग्राम, ठीक है, दिखाई दे रहा है, एमसीक्यू पैटर्न में सारा चीज़ होगा, डिटेलिंग भी होगी कुछ, ठीक। इस प्रकार याद रखना है, भारत का इतिहास कवर करेंगे अब, ठीक है। आज से जो है आपका ये कंप्लीट होता है भारतीय भूगोल का सत्र और आपका भारत का इतिहास चालू होगा, जिसे तीन भागों में हम पारंपरिक रूप से पढ़ते हैं। मैंने आपको पहले वीडियो में भी समझाया था कि प्राचीन भारत का इतिहास, जिसे एंशिएंट हिस्ट्री कहते हैं, ठीक है, मध्यकालीन इतिहास मेडिवल हिस्ट्री कहते हैं इसे, ठीक। इस प्रकार से आधुनिक इतिहास जो मॉडर्न हिस्ट्री पर आधारित प्रश्न है वो इस सत्र में आपको देखने मिलेंगे। अब ये किस प्रकार होगा, तो प्राचीन भारत के इतिहास के तहत इस प्रकार समझ सकते हैं, ठीक है। समझिए इसे कि आपका पहले पाषाण काल के प्रश्न होंगे, फिर आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन का होगा, फिर उसके बाद आपका ऋग्वैदिक इरा, ऋग्वैदिक काल से प्रश्न जो ज़्यादा जिस आपका ऋग्वैदिक काल से प्रश्न होगा, फिर उसके बाद जो है जिस जो टॉपिक बड़ा होगा उसके दो वीडियो आ सकते हैं, मैंने बताया है आप लोग को। तो इस प्रकार से ये सत्र चलने वाला है। एंशिएंट हिस्ट्री से हम स्टार्ट करेंगे, देन उसके बाद आपका मेडिवल में आएंगे, फिर उसके बाद आपका मॉडर्न हिस्ट्री का। आशा करता हूं आप लोग को ये सत्र समझ में आया होगा। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा छात्रों, जय हिंद, जय भारत।